हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग? होप आप सभी लोग बहुत अच्छे हों। Welcome to my channel. तो आज मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ यम्मी Maggi. Maggi आपने बहुत बार बनाकर खाई होगी, झटपट से बनने वाली Maggi. तो आज मैं वेजिटेबल Maggi आपके साथ शेयर कर रही हूँ और बहुत ही यूनिक स्टाइल से। तो ज़रूर मेरे वीडियो को वॉच करिएगा और हाँ, एंड तक ज़रूर देखिएगा वीडियो, ताकि आपके एक भी स्टेप मिस ना हो। और बिगनर है तो आपके लिए ये ये वीडियो बहुत ही हेल्पफुल रहेगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे हमने रख लिया पैन और पैन गर्म होने के बाद टू टेबल स्पून ऑयल ऐड करेंगे और इसके बाद मैं ऐड करूँगी चॉप्ड ऑनियन। ये देख सकते हैं मैं पहले से चॉप करके रखी हूँ, बहुत ही बारीक चॉप नहीं करना है, बट हाँ चॉप्ड ऑनियन ही डालेंगे और मिक्स कर लेंगे बहुत ही अच्छी तरीके से। तो ऑनियन हमको बहुत ज़्यादा नहीं पकानी है, बस हल्का सा सौते करना है। और अब ऐड करूँगी मैं इसी में कैरेट। तो कैरेट को चॉप्ड कर लिया है। बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आ जाता है वेजिटेबल से और हेल्दी Maggi हमारी बनके रेडी होती है। कैरेट भी हमारी मिक्स हो गई है। और अब मैं ऐड करूँगी मटर के दाने। और मटर के दाने आप अपने अकॉर्डिंग ऐड कर लीजिए, अगर पसंद है ज़्यादा तो ठीक है और कम जैसे भी आपको पसंद हो। और मिक्स कर देंगे। अब इसी में ऐड करेंगे साल्ट, और साल्ट आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कर लीजिए। और मिक्स करने के बाद हम लोग ऐड करेंगे इसी में थोड़ा सा चिली पाउडर और कुटा हुआ, और इसके बाद हल्दी पाउडर ऐड करेंगे। अब हाफ टेबल स्पून धनिया पाउडर ऐड करूँगी और मिक्स कर देंगे। तो देख सकते हैं कितना अच्छा सा लुक आ रहा है। और अब मैं इसी में हल्का सा सब्जी मसाला ऐड करूँगी और मिक्स कर लेंगे। इसके बाद अब हम ऐड करेंगे वन चॉप टोमेटो, और टोमेटो ऐड करने के बाद हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। और अब ऐड करेंगे इसी में Maggi के जो पाउचेस होते हैं ना, तो वो मैं टू Maggi बना रही हूँ, तो हम दो पाउचेस ऐड कर देंगे Maggi मसाला, जो Maggi मसाला से बहुत ही अच्छा एक टेस्ट आता है Maggi का। और मिक्स कर देंगे। अब ऐड करेंगे इसमें वाटर। तो वाटर आप अपने अकॉर्डिंग ऐड करिए, क्योंकि किसी को रसीली Maggi पसंद होती है और किसी को सूखा पसंद होता है, तो जैसा आपको पसंद हो। मैंने ऐड किया है टू ग्लास वाटर और एक उबाल आ जाने देंगे और तब हम Maggi इसमें ऐड करेंगे। तो देख सकते हैं एक उबाल आ गई है। अब मैं इसमें ऐड कर दूंगी दोनों Maggi. तो Maggi तो वैसे भी सबका फेवरेट होता है और बहुत ही टेस्टी और यम्मी, बहुत ही झटपट से बन जाता है, कुछ खास ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, ना ही कुछ ज़्यादा इंग्रेडिएंट्स लगते हैं। आप सिंपल Maggi भी बना सकते हैं अगर आपके पास वेजिटेबल्स नहीं है। तो अब मैं Maggi को टू मिनट के लिए ढक के रख दूंगी। तो देख सकते हैं Maggi हमारी अब रेडी हो गई है।
तो अब मैं दिखाती हूँ आपको कि Maggi हमारी लगभग पूरी पक गई है। अब मैं ऐड करूँगी इसी में ही, ये देख सकते हैं कुछ Maggi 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 टेस्ट आ रहा है Maggi में। और ज़रूर बनाइए तुरंत अभी जाकर। और मैं ये ऐड करूँगी हल्का सा पनीर क्रश किया हुआ, और पनीर ऐड करने से बहुत ही अच्छा एक फ्लेवर आता है Maggi में। तो अगर आप ऐसे ना बनाते हो Maggi तो एक बार ज़रूर इस तरीके से Maggi बनाइएगा और फिर बताइएगा कमेंट्स बॉक्स में कि कैसी बनी आपकी Maggi. और बहुत ही अच्छा एक टेस्ट आ जाता है। अब मैं इसी में हल्का सा ऐड कर दूँगी भूंजा हुआ जीरा, और क्योंकि भूंजा हुआ जीरे से बहुत ही अच्छा एक फ्लेवर आ जाता है। तो ये देख सकते हैं मेरी Maggi बनके रेडी हो गई है और अब मैं सर्व करूँगी एक प्लेट में। तो Maggi सर्व कर दी है मैंने एक प्लेट में। तो बनाइए इस तरीके से Maggi और बताइएगा कैसी लगी मेरी Maggi, और आपको कैसी Maggi पसंद है ये भी मुझे कमेंट्स बॉक्स में बताइएगा ज़रूर। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। एंजॉय करिए Maggi. अगर आपको कोई और रेसिपी का वीडियो चाहिए मुझसे तो ज़रूर बताइएगा कमेंट्स बॉक्स में, मैं आपके लिए वो भी लाने की पूरी कोशिश करूँगी। तो, तो मिलते हैं अगले वीडियो में और एंजॉय करिए Maggi और लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा।